हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with Vinny में। फ्रेंड्स, अ, जैसे कि हमारा, अम, आपको मैं पहले ही बता दूं, नेट के जो फॉर्म डलने की डेट है अब क्लोज हो चुकी है। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर लास्ट थी। मैंने अपनी लास्ट क्लास में आप लोग को बताया था कि प्लीज़ जल्द से जल्द फॉर्म भर दें। तो जो लोग भी दिसंबर 2023 सेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं बता दूं आपको कि अभी जो आप ये क्लास देख रहे हैं तो ये क्लास इन बिटवीन क्लास है और एक, अम, टॉपिक लेक्चर है। लेकिन आप लोगों के मेरे पास काफ़ी मैसेजेस आते हैं, तो इसलिए मैं आपको एक बार बताना चाह रही हूँ कि कैसे पढ़ें, क्या करें। तो आप लोग अभी जो डेढ़ महीना है, लाइव क्लासेस जल्दी चालू होंगी, अम, प्रैक्टिस के लिए, है ना। लेकिन अभी अपने चैनल पे बहुत सारी मतलब playlist में जो पेपर का playlist है, आप उसको देखें, उसको सॉल्व करें। एंड टाइम पे आप यही चीज़ कर सकते हैं, क्योंकि अब एक डेढ़ महीना बचा, उसमें भी कुछ फेस्टिव चीज़ें आएंगी तो आप लोग, अ, परेशान हो जाएंगे। तो मेरे तरफ से बस ये सजेशन है जो सब लोग ले रहे हैं, मान चाह रहे हैं कि एक बार चैनल की playlist पे जाओ, बहुत सारा आइटम है और आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो, ठीक। अभी जो हम लोग ये कर रहे हैं ये है western arttheory का टॉपिक है, अ, constructivism, निर्माणवाद। अ, ये art movements हमने सारे कर लिए हैं, देख लीजिए आप एक मिनट। हम्म, art movement जो है देखिए ये सारे हमने कर लिए हैं, realism है, impressionism है, ये सारे बहुत महत्वपूर्ण रहे हैं, ठीक है। अ, symbolism, यहाँ तक श्योरलिज्म तक लास्ट वीडियो था, ये सब कर लिए हैं देखो। और ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है इन पर्सपेक्टिव से, क्योंकि सब में कुछ ना कुछ नोवेल्टी थी, नया था, पुराने को हटा के नई चीजें इंट्रोड्यूस हो रही थी, ठीक है। लेकिन अब कुछ art movement, कुछ नहीं, वैसे बहुत सारे नाम होते हैं, आप लोग पूछते हैं ये क्या होता है वो क्या होता है करके, तो लेकिन मैं आपको सीधे बता दूं कि अब जो भी art movements होंगे एक तरह से बस पॉलिश करके दे दिया जाएगा। ये art movement जो मैंने आपको बताए हैं वो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते थे क्योंकि सब में कुछ ना कुछ एक नया कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस हो रहा था काफी अच्छा, और पीछे की चीज को हटा रहे थे। लेकिन यहाँ पे क्या है, अब कुछ जो हम पढ़ेंगे वो बहुत छोटे माइनर, आपको नॉलेज पता होना चाहिए कि उसमें क्या था, प्लस उसके एसोसिएट आर्टिस्ट क्या थे। इसलिए मैंने सोचा कि constructivism वैसे मैं नहीं करवाने का मूड में था, मतलब ऐसे थी कि जब हम लास्ट में एक छोट मतलब जब western arttheory खत्म होने ही वाली है ये art movement, तो हम लोग एक लास्ट में एक वीडियो दे देंगे पूरा, और उसमें मतलब जो छोटे-छोटे art movement हैं सिर्फ उसका एक इंट्रोडक्शन दे देंगे, ठीक है। तो constructivism भी उसमें लेने वाली थी, बट ला-, नेट के हमने लास्ट पेपर्स में देखा है, कुछ लास्ट दो चार साल के पेपर में constructivism और उनके आर्टिस्ट आ रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए हम सोच, इसलिए मैंने सोचा कि एक बार ये भी चीज़ हम करवा दें, ठीक है। तो art movement मैं बार-बार कल पिछले, पहले पिछले वीडियो में बताया था कि हो चुके हैं ऑलमोस्ट कंप्लीट। कुछ अमेरिकन बेस्ड जो है पॉप आर्ट, ऑप आर्ट वगैरह, वो एक दो बचे हैं, वो बस ये वो भी इस मंथ एंड में, मतलब इस मंथ एंड में नहीं, अ, अभी हो जाएंगे दो चार दिन में, ठीक है, बिफोर वीकेंड। तो ये चीज़ हम, अ, तब देख सकते हैं, ठीक है। आज जो हम लोग देखने वाले हैं वो है constructivism art movement, निर्माणवाद, निर्माण करना है, ठीक है। सीधी सी बात, शुरू करते हैं, ठीक है। उससे पहले अगर मैं आप लोगों को बता दूं, नए हों तो प्लीज़ टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करना, उसी में सारे नोटिफिकेशन मिलते हैं लाइव क्लास के और वगैरह वगैरह, और काफ़ी डिस्कशंस होती हैं, डेली क्विज भी वहीं होती है, तो आप वो करें क्योंकि मुझे लगता है कि हमारे समय ये चीज़, मतलब हमने ये चीज़ें नहीं की थी तो आपके समय ये होना चाहिए, ठीक है। चलिए, अ, ये जो है बहुत important, very important constructivism art movement कौन सी जगह से, तो ये एक रशियन आर्ट मूवमेंट था, रशिया में एवेंट ग्रेड था। एवेंट ग्रेड क्या होता है आपको पहले भी बताया, एवेंट ग्रेड मतलब एक मॉडर्निज्म का ही फॉर्म है, उसी को कहते हैं मॉडर्निज्म। क्या एवेंट ग्रेड क्या कि कुछ भी चीज़ जो तत्कालीन कंटेम्प्रेरी चीज़ें चल रही है उससे अलग हटके, वो एवेंट ग्रेड होता है, हमेशा ध्यान रखना। तो एवेंट ग्रेड वर्ड टर्म बहुत बार आती है हमारे इसमें, तो एवेंट ग्रेड इज दैट जो मैंने अभी एकदम से बोल दिया आपको कि कुछ नया करना, ठीक है। तो ये रशिया का था और रशिया का एवेंट ग्रेड मूवमेंट था। और एवेंट ग्रेड चीज़ें कब आई थी, 20वीं शताब्दी में आई थी, जब एक तरह से मॉडर्निज्म आया, ठीक है। तो ये थोड़ा सा चीज़ों को ध्यान रखोगे, कनेक्ट करके चलोगे तो अच्छा रहेगा। क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, this movement evolve from collage, collage से विकसित हुई है। अब कोलाज से विकसित होने का मतलब ये नहीं है कि कोलाज ही अच्छे बनने लग गए। कोलाज इन्होंने, जैसे देखो अभी अपन ने CUBISM देखा, मैंने आपको क्या बताया था कि इन्हीं चीज़ों से, अ, यही वाले आर्टिस्ट CUBISM वाले और श्योरियलिज्म वाले जो आगे बढ़े, उन्हीं ने इन चीज़ों में भी कुछ, अ, कनेक्ट हो गए थे, ठीक है। तो कोलाज क्या था, कोलाज के बारे में क्या था कि भाई पेपर कतरन से है ना, और जो उसके बाद कुछ और भी चीज़ें अगर आप, अ, वेस्टेज या यूज़ करेंगे उससे आप एक पेंटिंग क्रिएट करते हैं, दैट इज कोलाज। कि आप, अ, जो यूज़ की चीज़ें नहीं हैं, वेस्ट आउट ऑफ वेस्ट से आप काम कर सको, ठीक है। तो यहीं से जब कोलाज था ना, पता है आपको कोलाज CUBISM में इंट्रोड्यूस हुआ, पिकासो, ब्रैक, इन लोगों ने जो किया, तो उसके बाद से ये चीज़ समझ आई कि क्यों ना हम वो चीज़ें यूज़ करें अपने आर्ट वर्क में जो चीज़ का यूज़ नहीं है, तो हम उनको, अ, मतलब वही वेस्ट आउट ऑफ बेस्ट वाला कॉन्सेप्ट हुआ। तो यही कोलाज से इवॉल्व होने का मतलब ये नहीं है कि CONSTRUCTIVISM में सिर्फ कोलाज ही बने, ये बात नहीं है। उससे ये चीज़ें विकसित हुई। कैसे विकसित हुई वो उसका नीचे आपको दिखेगा कि कार्य रचना में तार, कांच, धातु की चादर आदि का प्रयोग है। अब कार्य रचना कुछ भी हो सकता है, पेंटिंग भी हो सकती है, मूर्ति भी हो सकती है, ठीक है। और ये CONSTRUCTIVISM में मोस्टली मूर्तिकला का काम हुआ है, पेंटिंग्स भी बनाई है कंस्ट्रक्टिविस्ट आर्टिस्ट ने, लेकिन मो-, मोस्टली स्कल्पचर्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। देखो ये क्या दिखा हुआ है, हैंगिंग्स, जो लटकाने वाली चीजें ऐसे हैंगिंग्स होती है, और रिलीफ होता है जो, इनका क्रिएशन इस समय हुआ है CONSTRUCTIVISM में, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट, इसके प्रणेता कौन माने जाते हैं या प्यूनर कौन माने जाते हैं, तो व्लादिमीर टाटलिन माने जाते हैं। मैंने आपको हर आर्ट मूवमेंट का बताया है कि आपको ये सारी चीजें उसकी याद में रखनी ही रखनी है, ठीक है। तो ये व्लादिमीर टाटलिन जो है वो माने जाते हैं, ठीक। फिर आगे देखते हैं, अ, वास्तुकला के समान चित्रकला में आकृति रचना कर रहे थे। जैसे वास्तुकला में आकृति रचना होती है वैसे ही चित्रकला में भी क्या है, ये आकृति रचना कर रहे थे, ठीक है।
चलिए अगला देखें, गणितीय सूत्रों की व्याख्या के लिए त्रिआयामी आकृति का निर्माण किया। मतलब कि उन्होंने ज्योमेट्रिकल जो फॉर्मूलाज होते हैं उसको लिया और उसको लेके इन्होंने क्या किया, थ्री डी आकृति का निर्माण किया, ठीक है। फिर आते हैं, ये जो है, ये समय जो है, समय और स्थान, टाइम और स्पेस पर बहुत डिपेंड करती है constructivism. वो एक पर्टिकुलर स्पेस को लेके चलते हैं और समय उस, अ, स्पेस के कॉन्स-, अ, कॉन-, अ, कॉन्सेप्ट पे इनने काम किया, ठीक है। समाज चाहे पूंजीवादी, समाजवादी अथवा साम्यवादी कैसा भी हो, मानव अनुभूति के संप्रेषण के लिए कला का माध्यम अपरिहार्य बना रहेगा। ये उन लोगों का कहने की बात थी कि चाहे, अ, समाज कैसा भी हो, पूंजीवादी चल रहा हो, ऐसा चल रहा हो, वैसा चल रहा हो, लेकिन, अ, जो आर्टिस्ट हैं या art है, कला जो है, वो हमेशा एक कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन का माध्यम बना रहेगा, ठीक है। फिर आगे देखें, अम, हाँ, 1921 में कलाकार रूस, अच्छा इसका टाइम नहीं बताया, इसका टाइम भी कुछ 1915 है, ये टाइम आगे शायद लिखना भूल गई। तो उन्नीस, 1921 में उन्नीस, 1915 से ये चालू हुआ था, कुछ 33-34 तक ये चला था, ठीक है। तो ये टाइम पीरियड था constructivism का, रशिया में चालू हुआ था। देखो क्यों अब ये इसलिए बता रही हूँ, अ, 1921 में कलाकार रशिया में फर्नीचर, स्टेज और टाइपोग्राफी की ओर मुड़ गए, मतलब सिर्फ पेंटिंग के उससे नहीं। इस समय जैसे चालू हुआ था स्टार्टिंग उन्होंने constructivism स्टाइल पेंटिंग किया, लेकिन उसके बाद 1921 में के आसपास ये लोग सब फर्नीचर, स्टेज डिजाइन, मतलब एक तरह से अप्लाइड और यूजफुल उसमें घुस गए, ठीक। तो वो काम वहाँ पे भी होने लगा। 1933 तक रूस को छोड़कर, ये देखो 1933 तक, वही मैं 34 जो बता रही हूँ, यहाँ पे मतलब, अ, रशिया में चला, अ, टिल 1933, और उसके बाद पेरिस जर्मनी में ये art movement कंटिन्यू रहा। कर-, art movement क्या रहा, मतलब ये कॉन्सेप्ट पे काम होने लगा, एक सीधी सी बात है, ठीक है। अ, उसका प्रभाव भवन निर्माण, अलंकार, बिल्कुल चीजें देखो, फर्नीचर स्टाइल, स्टेजेस, और आप क्या कर रहे हो, आप एक सीधी सिंपल कॉन्सेप्ट समझिए, किताबी ज्ञानों में नहीं जाना है कि हम, अ, बहुत सारी ऐसी वेस्टेज चीजें या घर में और ऐसे चीज़ों को यूज़ करके क्रिएट कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपके भवन निर्माण, अलंकरण, डेकोरेशन पर्पस इन पे यूज़ होता है। तो आप वही वाली बात है कि वेस्ट चीज़ों से आप कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, ठीक। यह कलाकारों ने थर्मोप्लास्टिक, रेजिन, वेल्डिंग आदि का प्रयोग किया। Thermoplastic, plastic is the, uh, thermoplastic जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट मीडियम यहाँ पे आएगा जिसमें इन लोगों ने काम किया है। वेल्डिंग, ये सारी चीज़ें, रेजिन, इन सारी चीज़ों की यूज़ करके उन्होंने क्रिएशन किया है, ठीक है। अ, दृढ़ संबंधों की कला, हर्बर्ट रीड ने इस art को कहा है दृढ़ संबंधों की कला।
art of determined relations, ठीक है। और आगे देखिए इस कला का मैं थोड़ा सा ऐसे कि समझाना चाहती हूँ क्योंकि आर्टिस्ट का मैटर इतना ज़्यादा है नहीं, बस CONSTRUCTIVISM इस समय क्या हुआ था ये वाली चीज़ें क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। Constructivist art aimed to reflect, मतलब इस कला का उद्देश्य आधुनिक औद्योगिक समाज और शहरी संघ का प्रतिबिंब करना था, इंडस्ट्रियलाइजेशन का प्रतिबिंब करना था और अर्बन स्पेस या शहरी उसका प्रतिबिंब करना था। क्यों था? क्योंकि देखिए ये सारी चीज़ों से ये इंडस्ट्रियल मटेरियल्स, आपको ऊपर चीज़ें क्या बताइए, सब इंडस्ट्रियल मटेरियल है, तो इन इंडस्ट्रियल मटेरियल्स का यूज़ करके, इन इंडस्ट्रियल मटेरियल का यूज़ करके ये लोग क्या करेंगे, क्रिएशन करेंगे। तो इससे क्या हुआ, एक तरह से इंडस्ट्रियल सोसाइटी, मॉडर्निज्म, अर्बन चीज़ें देखने को मिली, ठीक है। इस कला का फिर आते हैं, ये कल आंदोलन ने सामग्री के औद्योगिक संयोजन के पक्ष में सजावटी शैलीकरण, सजावटी शैलीकरण का मतलब ये नहीं है कि डेकोरेशन नहीं होगा, मतलब जो हम ऊपर की दूसरी चीजें जैसे लगाते थे वो नहीं लगाएंगे, क्या लगाएंगे, इंडस्ट्रियल मटेरियल्स, वैसे वेस्ट जो वायर्स वगैरह हैं, ग्लास प्लास्टिक हैं, इन सब चीज़ों को यूज करके क्रिएट करेंगे। तो वही वाली बात है कि और चीज़ों से और अदर ऑर्नामेंट से डेकोरेशन नहीं होगा, उसको निग्लेक्ट किया और इंडस्ट्रियल चीज़ों को एक्सेप्ट किया। रचनावादी प्रचार और सामाजिक उद्देश्यों के लिए कला के पक्ष में थे और सोवियत समाज, बेल्शेविक और रूसी एवेंटग्रेड से जुड़े थे। ये जो art movement था इसमें जैसे देखो ये टाइम वही था, आप सब सियासी सत्ताएं ये सब जानते हैं, तो इसमें ये लोग ऐसा नहीं था कि उनसे दूर हो गए थे, उन प्रोपेगेंडा में यहाँ के आर्टिस्ट हैं चाहे ये वो लोग हैं, ये इसमें पार्टिसिपेट करते थे, ठीक है। जो हम बोलेंगे कि रूसी एवेंटग्रेड से जुड़े थे, मतलब एवेंटगार्ड है वही जो चीज़ मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई कि उन चीज़ों से ये लोग जुड़े थे, ठीक। फिर आते हैं इसका मैनिफेस्टो या घोषणा पत्र कब लिखा गया, तो 5 अगस्त 1920 में लिखा गया, ठीक है। तो इस यही यही अप्रॉक्स टाइमिंग हम मानेंगे। किसने लिखा था? एंटोनिया पेवेस्नर, नुआम गैबो, व्लादिमीर टैटलिन एंड मानरे, मतलब पेवेस्नर और गैबो ने जो है इसका वो लिखा था, ठीक है। एक मिनट, थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन हो रहा है, मैं देख लेती हूँ और मुझे इसका मैनिफेस्टो का टाइम, हम्म, ये मेरे से गलती हो गई, ये शायद पिछले art movement का था, श्योरलिज्म का था ये, इनका टाइम जो है आ, हाँ ठीक है, 5 अगस्त 1920 यही है। मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा था, तो बात वही है 1915 में है ना, थोड़ा सा गलती हो गई, सॉरी। 1915 से इन्होंने अप्रॉक्स इनके कलाकारों ने काम करना चालू कर दिया था, लेकिन जो इसका मैनिफेस्टो है वो कुछ 5 अगस्त 1920 में एंटोनिया पेवेस्नर और नुआम गैबो द्वारा लिखा गया। ये दो भाई भाई थे, ठीक है, इनके बारे में बात करते हैं। व्लादिमीर टैटलिन, मान रे, फ्रांसिस पिकाबिया, इन्होंने भी CONSTRUCTIVISM में काम किया, ठीक है। अभी अपना पहला आर्टिस्ट देखिए, व्लादिमीर टाटलिन। क्यों? क्योंकि इनको प्रणेता माने जाते हैं और सबसे बड़े हैं, इसलिए सबसे पहले मैंने उन्हीं को लिया है, ठीक। रशियन है, चित्रकार, वस्तुकार और मंच डिजाइनर है, मतलब स्टेज डिजाइनर है, ठीक है।
वह 1920 के दशक में सोवियत एवेंटग्रेड कला आंदोलन में दो महत्वपूर्ण शख्सियतों में से एक थे। ये लोग थे, ये दोनों तीनों आर्टिस्ट, और इसमें से ये एक थे। आर्किटेक्ट ऑफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट और कुछ ज्यादा मिलेगा नहीं। Huge monument of third third international जो हुआ था उसका एक बहुत बड़ा मॉन्यूमेंट था टाटलिन टावर, उनके आर्किटेक्ट ये थे। टैटलिन ने खुद को कपड़े मतलब ड्रेस डिजाइनिंग बहुत बढ़िया डिजाइन करते थे, देखना आप लोग, मैंने इसमें तो नहीं लिया है, आप गूगल करेंगे तो दिखेगा आपको। विभिन्न वस्तुओं और उड़ान के अध्ययन के लिए भी समर्पित किया। जैसे आर्टिस्ट हैं तो बहुत चीज़ों में आ, मतलब इन्वॉल्व रहे हैं, ठीक है, जिसकी परिणति लेटेलिन पर्सनल फ्लाइंग मतलब उसके उसमें दिखती है। अभी मैं बताती हूँ आपको, लेटे, लेटेलिन उनका एक वर्क है, उसमें ये चीज़ें दिखती है। क्यों? क्योंकि उन्होंने जो उड़ान का अध्ययन किया है, आप किसी भी चीज़ का स्पीड का या उसका अध्ययन करोगे तभी उस चीज़ को उसमें ला पाओगे, ठीक है। इसलिए एक चीज़ आई थी एग्जाम में भी कि काइनेटिक स्कल्पचर्स को शुरुआत यहीं से मानी गई है constructivism से, ठीक है। तो constructivism में उन्होंने एक स्पीड लाने की भी कोशिश कर दी गई थी स्कल्पचर्स, ठीक। टैटलिन ने कवि कला संस्थान में थिएटर, फिल्म और फोटोग्राफी विभाग को पढ़ाया और निर्देशन भी किया, ये वाला काम भी किया, ठीक है। द सेलर है, सेल्फ पोर्ट्रेट है उनका, टेम्पेरा ऑन कैनवास, आप देख सकते हैं इस तरह की चीज। और थोड़ा सा देखो यही चीज है कोलाज से विकसित, मैं इसलिए बोलूंगी कि थोड़ा सा कोलाज इफेक्ट इसमें आपको देखने को मिलता है। ये है लेटालिन, bent wood, steel cables, leather, custom made metal, इससे उनने बनाया है। इसका हिंदी में क्या बोलते हैं नहीं पता, ये एक तरह से तारों से एक उड़ता हुआ फ्लाइंग उसका बनाया है। तो वही चीज़ जो मैं आपको बोल रही थी कि उन्होंने उड़ते हुई चीज़ों के भी, इनके भी अध्ययन काफ़ी अच्छे से किए थे। ये इंपॉर्टेंट है, टाटलिन टावर सेंट पीटर्सबर्ग रशिया में है, ठीक है। ये जो है वन ऑफ द मॉन्यूमेंट है थर्ड इंटरनेशनल मास्को में 1920 में जो हुआ था उसका ये मॉन्यूमेंट है टाटलिन टावर, टाटलिन ने बनाया था। आयरन, ग्लास और स्टील इसका माध्यम है और ये अभी वर्तमान में सेंट पीटर्सबर्ग रशिया में है। कॉर्नर काउंटर रिलीफ, ये भी देख, आप सब देख लीजिए किस तरह से कॉपर वुड, कॉपर की तारें हैं और वुड है, उससे मिलके उनने बनाया है, ठीक है। ये पिछली बार के आ गए, मैं इसे डिलीट नहीं हूँ। चलो, एंटोनिया पेवेस्नर, ये दूसरे इंपॉर्टेंट कलाकार constructivism के, ठीक है, 1886 1962 रशियन रहे हैं ये भी, एक प्रणेता माने जाते हैं, है ना। देखो ट्वेंटी सेंचुरी के जो मूर्ति थी, है ना, उसमें थोड़ी सी काइनेटिकिज्म मतलब काइनेटिक उसमें आने स्पीड आने लगी थी, डायनामिज्म आने लग गया था, ठीक है। तो उसके प्रणेता माने जाते हैं कौन, ये पेवेस्नर, बीसवीं शताब्दी के। इनके यंग ब्रदर हैं नुआम गैबो, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी constructivism में आपको याद रखना है। इन्हीं ने जो टर्म दी है constructivism या निर्माणवाद, ये इन्हीं ने दिया है। हाँ, उन्होंने धातु और वेल्डिंग के लिए एक नया प्रयोग खोजा और कला और गणित का एक नया मिश्रण किया, मतलब एक ज्योमेट्रिक चीजें जो है उसको आप ऐड करके, है ना, करोगे तो कला और गणित को एक तरह से मिक्स कर दिया, धातु वेल्डिंग ये इनका यूज इनने किया है, जो मैंने आपको बताया कि कंस्ट्रक्टिविस्ट ने ये चीज की है। He was one of the, एक मिनट।
चलिए तो दिख नहीं रहा था। तो, अ, he was one of the first to use blow torch in sculpture. Sculpture में टॉर्च का यूज किया है, वेल्डिंग कॉपर रॉड का यूज किया है उन्होंने स्कल्पचर्स को बनाने में, ठीक है। एंटोनिया पेविस्नर, ये देख लीजिए आप इनका स्टैच्यू ऑफ एफ्रोडिटी, ये इनने देख लीजिए, इससे आपको समझ आएगा, इससे आपको पूरा समझ आएगा कि किस तरह से, किस तरह से ये काम होता था, ठीक है। प्लास्टिक से बना हुआ है, एक तरह का स्टैच्यू है और आप देखोगे इसमें आपको दिखेगा कैसे ज्योमेट्रिसिटी है और इस plastic is very, um, waste type substance और उससे उन्होंने क्रिएट किया, ठीक है। तो प्लास्टिक सेल्यूलोज एसीटेट से बना है। हेड जो है एंटोनिया पेविस्नर का इंपॉर्टेंट है, लिख लेना, एग्जाम में आ चुका है। ये उनका हेड है जो इनका प्लास्टिक से बना हो गया है। मीडियम इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आजकल मीडियम पूछा जाता है, क्योंकि हेड आ गया है देखो, तो उसका आपको मीडियम भी ध्यान रखना, क्या पता कल को मीडियम पूछा जाए, ठीक है। Maquette of monument symbolising the liberation of, एक मैक्वेट बना गया है ये, ठीक है। ये किससे बनाया गया है? ब्रॉन्ज से बनाया गया है। देखते हैं अगला आर्टिस्ट है नुआम गैबो। कौन है? नुआम गैबो। ये जो है, अ, ये आपके इन्हीं के छोटे भाई हैं, अ, पेविस्नर के, ठीक है। देखो इनका पूरा नाम है नुआम नीविया पेविस्नर। एंटोनिया पेविस्नर इनके बड़े भाई हैं। ये भी कौन है? रशियन है, मूर्तिकार रहे हैं, थ्योरिस्ट रहे हैं, इनकी फिगर रहे हैं अ, Russia post revolution avant garde, मतलब जो एवेंट ग्रेड है रिवॉल्यूशन के बाद की, रशियन रिवॉल्यूशन के बाद की जो एवेंट ग्रेड मूवमेंट है उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट फिगर रहे हैं। उनके काम में ज्यामितीय अमूर्तता को, को छोटी राह, रा, मतलब रिलीफ और निर्माण, स्मारकीय सार्वजनिक मूर्तिकला और अग्रणी गतिज कार्य के रूप में एक गतिशील संगठन के साथ जोड़ा गया है। आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं, जिसमें नायलॉन, अ, तार, ल्यूसाइट और अर्ध, अर्ध पारदर्शी सामग्री, कांच और धातु जैसी कई सामग्रियों को शामिल किया गया है, ठीक है। तो देखो एक तरह से ये सारी चीजें जो आपको दिख रही है, nylon, wire, lucite, semi transparent materials, glass, metal, इन सबको जोड़ के और एक मतलब उन्होंने मॉन्यूमेंटल पब्लिक स्कल्पचर्स भी बनाए हैं, मतलब बाहर के वो स्कल्पचर्स भी बनाए हैं। और, अ, ये क्या है, तो ये काइनेटिक वर्क के प्यूनरिंग्स की मतलब शुरुआत करी है। काइनेटिक मतलब थोड़ा सा स्पीड लाने की कोशिश की है, ठीक है। अ, इनको जो है नेगेटिव स्पेस को रिप्रेजेंट करवा, करने का, अ, बहुत शौक था, इस तरह से, है ना। तो वो, अ, ये काम करते थे, ठीक है। फिर आते हैं आगे, अ, से नायलॉन फिलामेंट, अ, ठोस द्रव्यमान के तत्व के रूप में रिक्त स्थान या आंतरिक स्थान को कंक्रीट बनाने के लिए सेट नायलॉन फिलामेंट और उनके अग्रणी कार्य, अ, काइनेटिक स्कल्पचर के उत्तरार्ध को अक्सर कला का एक गति मतलब स्टार्टिंग कार्य माना जाता है। स्टैंडिंग वेव्स जो हम देखेंगे काइनेटिक स्कल्पचर है उनका, उसको हम बोलते हैं कि ये एक शुरुआती है जो उसमें शायद थोड़ा सा काइनेटिक चीजें आ गई या स्कल्पचर आ गया, वो सॉरी स्पीड आ गया, ठीक है। तो नायलॉन फिलामेंट, इन सब चीजों का उन्होंने यूज किया किसके लिए, उसको एक वॉल्यूम बताने के लिए बोलेंगे, और ये चीजों को अ, देखने के लिए उन्होंने अ, इन चीज़ों का यूज़ किया है, ठीक है। तो एक तरह से देखो एग्जाम्पल जैसे कंक्रीट समझते हैं, ये लिखा हुआ है कंक्रीट, है ना। कंक्रीट जो होता है वो एक जो मटेरियल मतलब इस तरह से सीमेंट का कंक्रीट जैसा होता है ना, बॉन्ड पूरा सीमेंट कंक्रीट क्या पूरा अ, एक तरह से पूरा बना हुआ इस तरह से ब्लॉक जैसा होता है ना जो वो, वो ठीक है। तो वो कंक्रीट को शो करने के लिए इन्होंने काफी नायलॉन फिलामेंट्स, नायलॉन की चीजों का और उसका यूज किया है। किसने, गुआबो ने, ठीक है। तो इस तरह से आप देखो, अब आपको एक चीज समझ आएगी जो अभी मैंने, मैं इसलिए उस समय नहीं बता पाती हूँ, ठीक है, बोलते समय। इन्होंने नेगेटिव स्पेस को बताया है। अब आपको ये मटेरियल दिख रहा है, ये है, ये नेगेटिव स्पेस होता है किसी भी चीज का, जो चीज बनी होती है और उसको जो छूटा रहता है वो नेगेटिव स्पेस। तो नेगेटिव स्पेस की ब्यूटी को शो ज्यादा किया। अब आज कुछ किस इस वर्क को देखेंगे तो आपको इससे ज्यादा ध्यान यहाँ जाएगा, तो वही बताना चाह रही हूँ कि नेगेटिव स्पेस का शो किया है। अब ये वर्क देख लीजिए, कंस्ट्रक्शन इन स्पेस है, प्लास्टिक सेल्यूलोइड एसीटेट से बनाया गया, इंपॉर्टेंट है गैबो को याद रखना। काइनेटिक स्ट्रक्चर, इसी को स्टैंडिंग वेव कहते हैं। मेटल, वुड और इलेक्ट्रिक मोटर से बनाए हैं और इसी से एक स्पीड आपको दिखने को हल्की सी मिल रही है, तो इसलिए कहते हैं कि उससे एक चीज का शुरुआत उन्होंने कर दिया है, ठीक है। ठीक है, फिर देखें स्पाइरल थीम, ये भी इनका है प्लास्टिक से। कंस्ट्रक्शन ऑन अ लाइन, ये भी plastic cellulose, head of the women, celluloid और मेटल, उससे उन्हें बनाया गया है, ठीक है। तो ये जो था constructivism था, उम्मीद है पसंद आएगा। आगे हम westernart का पॉप आर्ट, ऑप आर्ट देखेंगे। तब तक के लिए thank you so much, bye bye, all the best.